CRPF paramedical भर्ती 2020। नमस्कार दोस्तों, सीआरपीएफ पैरामेडिकल भर्ती 2020 को लेकर एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। जैसा कि यहाँ पर 14 दिसंबर से सभी के फिजिकल शुरू होने की बात चल रही थी, लेकिन यहाँ पर सीआरपीएफ की तरफ से एक और ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसमें यहाँ पर दोस्तों आपके फिजिकल के साथ में ही दोस्तों यहाँ पर आपके एडमिट कार्ड ऑफलाइन मोड के आधार के साथ ही ऑनलाइन मोड के आधार पर भी जारी किए जा रहे हैं। दोस्तों इस वीडियो में उसी के बारे में डिटेल से बात करेंगे कि जो बाकी की ट्रेड है, जैसा कि आपके cook, barber, water carrier, sweeper, इन सभी का जो फिजिकल होगा वो कब तक होगा और कब तक इनके एडमिट कार्ड जारी होंगे। इसको लेकर बड़ी अपडेट सीआरपीएफ की तरफ से आ चुकी है। आपका जो फिजिकल होगा वो होगा दोस्तों यहाँ पे 18 जनवरी से। बिल्कुल दोस्तों 18 जनवरी से बाकी की जो ट्रेडें हैं उनका फिजिकल शुरू होगा और इनके एडमिट कार्ड भी ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन भी सीआरपीएफ की तरफ से जारी किया जाएगा। दोस्तों इसको लेकर संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं। आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित रहने वाला। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो और आगे आने वाली सीआरपीएफ पैरामेडिकल भर्ती 2020 से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे होंगे हम सीआरपीएफ की ऑफिशियली साइट पे आ चुके हैं, जो रिक्रूटमेंट की ऑफिशियली साइट है, और यहीं पर बड़े नोटिस जारी किए गए, जिनमें सबसे पहले मैं आपको नोटिस डाउनलोड करके दिखा देता हूं, जिनमें 14 दिसंबर से कौन कौन सी ट्रेडों के फिजिकल शुरू हुए, जबकि 18 जनवरी से बाकी कौन कौन सी ट्रेड हैं जिनका फिजिकल शुरू होने वाला है। बिल्कुल दोस्तों जिनके एडमिट कार्ड नहीं आए उनको घबराने की एक परसेंट भी जरूरत नहीं है, एडमिट कार्ड सभी के आएंगे और ऑफलाइन के साथ में ऑनलाइन भी जारी किए जाएंगे। जिनके 14 दिसंबर से फिजिकल शुरू होने थे उन सभी के एडमिट कार्ड ऑनलाइन भी जारी कर दिए। अब आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूं 14 दिसंबर से किन किन के फिजिकल शुरू हुए, जबकि 18 जनवरी से कौन कौन सी ट्रेडों के फिजिकल शुरू होने वाले। तो सबसे पहले दोस्तों ये नोटिफिकेशन हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो 17 तारीख को यहाँ पे जारी हुआ था important notice for paramedical staff examination 2020। तो यहाँ पर सबसे पहले इसे डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करने के बाद में तो ये नोटिफिकेशन हमारे सामने डाउनलोड हो चुका है। बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन में दिखा देता हूँ कौन कौन सी ट्रेडों का फिजिकल चौदह तारीख से शुरू हुआ है। तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा P S T, P T four, inspector dietitian, इसके साथ ही S I staff nurse, S I radiographer, A S I आपका pharmacist, A S I physiotherapy, A S I dental technician, A S I lab technician, A S I E C G technician, head constable physiotherapy, assistant nursing, assistant medico, head constable A N M midwife, head constable dialysis technician, head constable J R x-ray assistant, head constable lab assistant, head को जो आपका head constable electrician, head constable steward, head constable veterinary और हेड कांस्टेबल रेडियोग्राफर के साथ में head constable lab technician veterinary के जो एग्जाम फिजिकल है वो 14 दिसंबर से शुरू हो चुके।
दोस्तों आपके फिजिकल कहाँ कहाँ पर होंगे और बाकी की ट्रेडों के फिजिकल की बात कर लेते हैं सबसे पहले, उसके बाद में बात करेंगे कि कहाँ कहाँ पर आपका फिजिकल होगा। बाकी की ट्रेडें यहाँ पर आप देख सकते हो, बाकी की आपकी जो ट्रेड है पीएसटी और पीटी, जिसमें आपके कांस्टेबल मलाची, कांस्टेबल कुक, कांस्टेबल सफाई कर्मचारी, constable washerman, constable table boy, constable water carrier, इन सभी का फिजिकल 18 जनवरी से ही शुरू होगा। बिल्कुल दोस्तों अभी आपके एडमिट कार्ड आना शुरू नहीं हुए, लेकिन एक दो दिन में आपके एडमिट कार्ड भी आना शुरू हो जाएंगे। बात आती है ऑफलाइन के साथ में दोस्तों आपके भी एडमिट कार्ड ऑनलाइन जारी होंगे, मतलब ऑनलाइन आपकी भी लिस्ट जारी होगी। अब बात आती है दोस्तों कहाँ कहाँ पर फिजिकल होगा, कौन कौन से स्टेटों में कहाँ कहाँ पर फिजिकल होगा, ये जानना भी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रुप जो आपका ग्रुप सेंटर सीआरपीएफ सोनीपत है, उसमें यहाँ पर होगा हरियाणा, राजस्थान और पंजाब के अभ्यर्थी है, उनका फिजिकल होगा चौदह दिसंबर से लेकर पाँच जनवरी तक। उसके बाद दोस्तों आपका जो सी ग्रुप सेंटर सीआरपीएफ नोएडा है, उसमें होगा आपका यूपी, उत्तराखंड, यहाँ पर मध्य प्रदेश और मणिपुर के जितने भी कैंडिडेट है उन सभी का यहाँ पर होगा ग्रुप सेंटर सीआरपीएफ नोएडा में। जबकि बात करें ग्रुप सेंटर सीआरपीएफ दिल्ली का, तो यहाँ पर जो रिमेनिंग बचे हुए कैंडिडेट है न्यू दिल्ली सेंटर में होने वाला है। साथ ही हैदराबाद जो सेंटर है ग्रुप सेंटर सीआरपीएफ, उसमें हैदराबाद के अभ्यर्थी होंगे। जबकि गुवाहाटी में जो सेंटर है उसमें गुवाहाटी के अभ्यर्थियों को होगा। जम्मू कश्मीर के जो बांटलाब है वहाँ पर जम्मू कश्मीर का सेंटर बनाया गया है। जबकि सीआरपीएफ इलाहाबाद है वहाँ पर यहाँ पर प्रयागराज में जो कैंडिडेट है उनका यहाँ पर सेंटर बनाया गया। जबकि अजमेर में भी आपका सेंटर देखने को मिल जाएगा, मुजफ्फरपुर में है, पालीपुरम में, इन सभी में आपका एग्जाम सेंटर है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर जिनका फिजिकल 18 जनवरी से शुरू होगा उनके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट उनको तैयार रखने होंगे। बिल्कुल दोस्तों मलाची, कुक, सफाई कर्मचारी, वॉशरमैन, टेबल बॉय और वाटर कैरियर की यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपके पास में टेंथ पास की मार्कशीट होनी चाहिए, उसके साथ ही आपके पास में डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए जिसे मूल निवास प्रमाण पत्र कहते हैं। साथ ही आपके पास में कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जारी। जी हाँ दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट वाला। उसके साथ ही दो साल का अगर आपके पास में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आपको फाइनल सिलेक्शन में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर तो आपका जो ट्रेड टेस्ट होगा उसमें आपके ट्रेड जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है उसके अलग से नंबर जुड़ने वाले, बिल्कुल दोस्तों, और उससे आपका फाइनल सिलेक्शन में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है। अगर आपके पास में अभी तक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो बनवा लीजिएगा। और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट से रिलेटेड अगर आपके कोई भी डाउट है तो स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहे हैं उस पर आप व्हाट्सअप मैसेज करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अब बात आती है दोस्तों सबसे पहले आपका फिजिकल ही होगा। लगातार अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे कि सर सबसे पहले फिजिकल होगा या सबसे पहले रिटर्न होगा, क्योंकि दिसंबर में जो डेट दे रखी थी वो रिटर्न की थी। लेकिन दोस्तों सबसे पहले पैरामेडिकल की जो वैकेंसी आती है उसमें सबसे पहले आपका पी पीएसटी और पीटी होता है, और इन्होंने साफ साफ बताया बाकी की जो ट्रेड है जिनका चौदह दिसंबर से फिजिकल शुरू हो रहा है उन सभी का सबसे पहले फिजिकल होगा, और जो बाकी की ट्रेड है जिनका अट्ठारह नवंबर से अट्ठारह जनवरी से जिनका फिजिकल शुरू होगा जिनमें आपके मलाची, कुक, सफाई कर्मचारी, वॉशरमैन, टेबल बॉय और वाटर कैरियर। तो इन सभी का भी यहाँ पर सबसे पहले आपका फिजिकल ही होगा, जिसमें आपके यहाँ पर 1600 मीटर की रनिंग होगी। बिल्कुल दोस्तों फिजिकल ज़्यादा हार्ड नहीं होगा, काफ़ी ज़्यादा आसान है, 10 मिनट दी जाएगी। लेकिन मेन चीज़ होती है दोस्तों इसमें ट्रेड टेस्ट। ट्रेड टेस्ट अगर आप क्वालिफाई कर लोगे आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। बिल्कुल दोस्तों आपका फाइनल सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेज है, इसलिए आपको ट्रेड टेस्ट से रिलेटेड तैयारी में आज से ही जुड़ जाना चाहिए, क्योंकि जो कैंडिडेट फिजिकल पास होंगे उन सभी का ट्रेड टेस्ट होगा। बिल्कुल दोस्तों जो फिजिकल क्वालिफाई होंगे उन सभी का ट्रेड टेस्ट होगा। और यहाँ पर अगर आपका अट्ठारह अट्ठारह जनवरी को आपका फिजिकल होता है तो आपका 18 जनवरी को ही यहाँ पर साथ में ट्रेड टेस्ट होगा, जिसमें अलग अलग ट्रेड का अलग अलग प्रकार से ट्रेड टेस्ट करवाया जाएगा। दोस्तों ट्रेड टेस्ट से रिलेटेड सेपरेट वीडियो में आगे आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, जिसमें पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बताऊंगा कि ट्रेड टेस्ट में आपका क्या क्या करवाया जाएगा। साथ ही दोस्तों मैंने जो आपको डॉक्यूमेंट बताई वो डॉक्यूमेंट आप जरूर तैयार कर लीजिएगा और घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जिनका एडमिट कार्ड ऑफलाइन घर पर नहीं आता है वो ऑनलाइन भी लिस्ट में चेक कर पाओगे। ऐसे में दोस्तों हम जल्द ही आपको बताने वाले हैं कि कब तक आपके एडमिट कार्ड ऑफिशियली तरीके से ऑनलाइन भी पैरामेडिकल के जो ट्रेड्समैन है उन पदों के ऑनलाइन जारी होंगे। दोस्तों इसको लेकर सारी जानकारी हम आपको देते रहेंगे। अगर चैनल पे आप पहली बार आए हो और CRPF पैरामेडिकल भर्ती से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। साथ में दोस्तों ये महत्वपूर्ण जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी आप जरूर शेयर कर दे, ताकि सभी दोस्तों को ये महत्वपूर्ण अपडेट पहुँच जाए। साथ में दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि कौन सी पोस्ट से आपने फॉर्म अप्लाई किया था और कौन से राज्य से बिलोंग करते हो, ताकि हम आपको बता सके कि आपके राज्य का फिजिकल कहां पर होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।